नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ। विराट कोहली की एक दमदार पारी की बदौलत टीम इंडिया ने वर्ल्ड कप में लगातार पांचवी जीत दर्ज की। रविवार को खेले गए मैच में भारत ने न्यूजीलैंड को चार विकेट से मात दी। विराट कोहली ने लक्ष्य का पीछा करते हुए पंचानवे रनों की पारी खेली। इस मैच में विराट को सपोर्ट करने के लिए अनुष्का शर्मा स्टेडियम में नहीं थी। हालांकि उन्होंने सोशल मीडिया पर अपनी खुशी का इजहार किया। विराट की इस मैच विनिंग पारी पर अनुष्का प्राउड फील कर रही थी। गौरतलब है कि विराट की इस पारी की बदौलत भारत ने न्यूजीलैंड को 20 साल बाद किसी आईसीसी इवेंट में हराया है। अनुष्का शर्मा ने अपने पति विराट कोहली के लिए स्टॉर्म चेजर वर्ड का इस्तेमाल किया। इसका मतलब यह कि कोई शख्स एक बड़े तूफान का पीछा करते हुए अपने लक्ष्य की प्राप्ति करता है। विराट के लिए यह बात इसलिए भी सही है क्योंकि एक वक्त पर टीम इंडिया की स्थिति खराब हो गई थी। अच्छी शुरुआत मिलने के बाद भी एक छोर पर लगातार विकेट गिर रहे थे। विराट एक तरफ डटे रहे और अंत तक लड़ते हुए टीम को जीत दिलाई। जाहिर है कि अनुष्का अपनी भावनाओं को काबू नहीं कर पाई। उन्होंने एक नहीं बल्कि तीन स्टोरी शेयर की। वैसे तो अनुष्का शर्मा विराट को चीयर करने के लिए स्टेडियम पहुंचती रहती है, हालांकि इस मैच में वो मौजूद नहीं थी। इस बार वो घर से ही मैच देख रही थी। पाकिस्तान के खिलाफ मैच में वो स्टेडियम पहुंची थी। अनुष्का और टीम इंडिया के कप्तान रोहित शर्मा की पत्नी रितिका सजदेह एक साथ बैठी थी। दोनों के बीच काफी अच्छी बॉन्डिंग भी दिख रही थी। एक वक्त था जब विराट के खराब प्रदर्शन के लिए अनुष्का को ट्रोल किया जाता था। 2015 में टीम इंडिया वर्ल्ड कप के सेमीफाइनल में ऑस्ट्रेलिया से बुरी तरह हार गई थी। विराट कोहली इस मैच में सस्ते में आउट हो गए थे। मैच खत्म होने के बाद लोगों ने विराट के पोस्टर जलाए थे। उनके साथ-साथ लोगों ने अनुष्का को भी निशाने पर लिया था।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।